गुद मौनिक स्टुदेंट्स, इन लास्ट क्लास्, वी हव दन आवर 85 कन्वर्सेशन संटेंसेज, तोटे वी प्रोशीड इट, फिर्स अफोल राइट, देन हेडिंग, ट्रांसलेट द फोलोईं संटेंसेज इंटो इंग्लिश, लेट स्टार्ट फ्रोम 86 संटेंस, अवर 86 स संटेंसेज, मेरे पास आओ, आपकी टीचर या आपकी मदर या फिर कोई रिलेटिव आते हैं, वो आपको अपने पास बुलाते हैं, क्या बोलते हैं, मेरे पास आओ, कम टू मी, I repeat, कम टू मी, अबर 87 संटेंसेज, वह है, रास्ते में हैं, He is on the way, कोई आने वाला है, और आ He is on the way, our 88 संटेंस is, सडक पर मत खेलो, आपके पेरेंट्स या आपको टीचर आपको हिदायत देती है, कि हमी सडक पर नहीं खेलना चाहिए, वो आपको क्या बोलते हैं, कि सडक पर मत खेलो, do not play on road, do not play on road, our 89 संटेंस is, मेरी मदद करो, आप किसी को help के लिए बुलाते हो, क मेरी मदद करो, क्या बोलते हो, help me, help me, our 90 and last sentence is, आप कौन सी कक्षा में पढ़ते हो, कोई relative है, आपके घर पे आया हुआ है, या कोई teacher है, जो unknown है, आपको जानता नहीं, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो, आप से पूशता है, कोशन पूट करता है, कि आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो, in which class do you read, in which class do you read, बच्चो लास्ट में हम कोशन मार्क पूट करेंगे, क्योंकि यह हम एक कोशन पूट कर रहे हैं, यह एक interrogative sentence है, उसके लास्ट में कोशन मार्क आता है, तो आपको दोनों sentence में कोशन मार्क पूट करना है, हिंदी के लास्ट में भी, और इंग conversation notebook with neat and clean writing students, I hope you learned these sentences and also understood it, please like this video, thank you.